North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences Shillong. यहाँ पे वेरियस पोस्ट निकली हुई हैं ग्रुप बी और सी के अंडर। और देखिए सबसे पहले आपको बता देते हैं कि आपको जो फीस पे करनी है वो डिमांड ड्राफ्ट आपको बनाना पड़ेगा बैंक से, किसी भी बैंक से बनवा सकते हैं। और डिमांड ड्राफ्ट देखिए सबसे पहले आपको बता देते हैं कि कितने का बनेगा। तो जनरल और ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए बनेगा पाँच सौ रुपये का, चाहे लड़की हो या लड़का हो। और S C S T E W S को भी यहाँ पे छूट मिली है, इनके लिए बनेगा ढाई सौ रुपये का। और जब आप डिमांड ड्राफ्ट बनवाते हैं तो दो चीज़ों का बड़ा ही ध्यान रखना होता है। फेवर ऑफ करना है आपको deputy director administration NEIGRIHMS और पेबल एट करना है Shillong. पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से जो भी कैंडिडेट होंगे उनके लिए कोई फीस नहीं होगी। और यहाँ पे वेरियस पोस्ट हैं, लेकिन हम बात करेंगे हिंदी टाइपिस्ट के बारे में। तो सीरियल नंबर तेरह पे आप देख सकते हैं हिंदी टाइपिस्ट। यहाँ पे केवल एक पोस्ट है यूआर कैटेगरी के लिए, तो एज रिलैक्सेशन वगैरह और जो भी आपको किसी कैटेगरी के अंडर छूट मिलती है तो उनका कोई सवाल नहीं होता पीडब्ल्यूडी को एक्सेप्ट करके। हालांकि पीडब्ल्यूडी के लिए यहाँ पे कोई वैकेंसी नहीं है। और यहाँ पे देखिए एक वैकेंसी है यूआर कैटेगरी के लिए, पे मैट्रिक्स लेवल दो, बेसिक पे आपका होगा उन्नीस हज़ार नौ सौ और एज जो आपकी है तीस साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। और क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें तो बारहवीं पास आपकी होनी चाहिए और कंप्यूटर पे हिंदी टाइपिंग में थर्टी वर्ड्स पर मिनट आपके होनी चाहिए। और यहाँ पे इन्होंने लिखा है thirty words per minute correspond to nine thousand key depression per hour in an average of five key depression for each word. आगे चलते हैं तो यहाँ पे कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन है। पाँच साल की छूट मिलती है गवर्नमेंट सर्वेंट्स को। और अगर किसी और कैटेगरी के लिए आपको अप्लाई करना तो अनेक्सर वन में इन्होंने दिया है ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट, वो आपको इशू कराना पड़ेगा। ओबीसी का भी आपको बनवाना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे यूआर के लिए पोस्ट है तो ये सब जोखिम उठाने की ज़रूरत नहीं है। और आपकी इनकम्प्लीट अगर एप्लीकेशन इनके पास भेजते हैं तो रिजेक्ट कर दी जाएगी, ऑफलाइन फॉर्म होगा। और जब आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी तो भाई रहने के लिए व्यवस्था नहीं होगी, लेकिन एच आर ए आपको मिल जाएगा, हाउस रेंट अलाउंस। और आगे इन्होंने लिखा है कि भाई अगर आप बिना डिमांड ड्राफ्ट डी डी के एप्लीकेशन इनके पास भेजते हैं तो वो आपकी रिजेक्ट कर दी जाएगी। और आपको भेजनी किस तरह से है तो इन्होंने एड्रेस दे रखा है, recruitment cell establishment section three North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences और ये Shillong. इनका पिन कोड है seven nine three zero one eight. और भाई सुपर सब्सक्राइब सुपर स्क्राइबिंग और यहाँ पे एप्लीकेशन आपको जो लिखनी है, यानी कि एप्लीकेशन के ऊपर जो आपको लिखना है एनवेलप पे, वो आपको लिखना है application for the post of Hindi typist या फिर आपकी जो भी पोस्ट है। और लास्ट डेट इसके लिए है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में, इसी वीक के एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में प्रकाशित हुआ है, तो लास्ट वीक आप लास्ट डेट आपकी हो जाएगी चौदह फरवरी यानी कि वैलेंटाइंस डे, उससे पहले ही आपको भेजना है इनके पास। अब आपको दिखा देते हैं इनका एप्लीकेशन फॉर्मेट किस तरह का है, ये देख लीजिए। एप्लीकेशन फॉर्मेट कुछ इस तरह का होगा, ये आप डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तीनों के लिंक दिए हुए हैं, एडवर्टीजमेंट के, एप्लीकेशन फॉर्मेट के और आपका ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट जो होगा उसका लिंक है। तो यहाँ पे कुछ खास है नहीं, दो ही पेज है, सिंपल सा फॉर्म है, ये आप अप्लाई कर सकते हैं, भर सकते हैं।
और बस कुछ खास चीज़ें नहीं है। देखिए डब्ल्यू एस का जो आप सर्टिफिकेट बनवाएंगे वहाँ पे आपका फ़ोटो भी लगा हुआ होना चाहिए और कई सारी चीज़ें वो आप देख सकते हैं। बाकी अगर और भी कैटेगरीज के बारे में आपको जानना है, देखना है तो आपको ये डाउनलोड करना पड़ेगा। तो बस इतना ही है हिंदी टाइपिस्ट के लिए। बाकी और भी अगर आपके लिए कोई किसी पोस्ट के लिए एलिजिबल है, सूटेबल आपके लिए है, तो उसके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और लास्ट डेट आपको पता ही चल चुकी है, चौदह फरवरी दो हज़ार बाईस।